अस्सलाम वालेकुम। आज आपके साथ मैं शेयर करूंगी Green Fried Chicken। तो हम इस तरह से Green Fried Chicken बनाएंगे कि इसका ग्रीन कलर ख़राब नहीं होगा। बाज़ लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि जब वो ग्रीन चिकन को फ्राई करते हैं तो उसका कलर थोड़ा ब्राउनिश हो जाता है, ग्रीन नहीं रहता। तो मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आसानी से ग्रीन चिकन को फ्राई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने चिकन ले लिया है, एक किलो चिकन है और उसमें डेढ़ चम्मच मैंने डाला है नमक का और दो चम्मच डाल दिए हैं पिसा हुआ धनिया और एक चम्मच इसमें डाल देंगे ज़ीरा पाउडर और इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच हरी मिर्च के। तो हरी मिर्ची मैंने ले ली थी सात से आठ और उनका पेस्ट बना लिया था। और एक चम्मच ही इसमें मैंने डाल दिया है लहसुन अदरक का पेस्ट और इसमें मैं डाल रही हूँ एक लीमू, फ्रेश लीमू ले लें और उसको एक लीमू को निचोड़ दें। तो इसमें मैं आपको बताऊँ हरी मिर्चों का पेस्ट बनाने के लिए ये छोटी वाली तेज़ वाली हरी मिर्चें हैं, इसलिए मैंने छः से सात ही ली और थोड़ा सा पानी डाला और उसका पेस्ट बना लिया। लेकिन अगर आप दूसरी वाली हरी मिर्चें लें जो बड़े साइज़ की होती हैं, वो तीखी कम होती हैं, तो वो आपने आठ से दस ले लेनी है। और इसके बाद डाला है दो चम्मच इसमें ऑयल और इसमें एक चम्मच मैंने डाल दिया है हरा रंग। तो अगर पाउडर में होगा तो आपने डालना है चौथाई चम्मच, लेकिन अगर लिक्विड में है तो फिर एक चम्मच छोटा वाला डाल दीजिएगा। तो अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करके मैरिनेट करके हम रख देंगे कम अज़ कम तीन से चार घंटे के लिए। तो चार घंटे हो गए हैं। उसके बाद फिर एक पैन लिया है, पैन में कुछ भी नहीं डालना, आपको ऑयल भी नहीं डालना, क्योंकि मैरिनेशन के टाइम पे ऑयल हमने इसी में डाल दिया था। उसके बाद डायरेक्ट आपने ये मैरिनेटेड चिकन जो है वही मैंने कढ़ाई में डाल दिया है। अब उसे मैं मिक्स करूँगी और शुरू में फ्लेम मैंने रखना है दो मिनट के लिए हाई, ताकि चिकन जो है वो पानी छोड़ना शुरू कर दे और उसके बाद फिर मैं लो फ्लेम पे कुकिंग करूँगी। तो ये देखें जी दो मिनट के बाद ये देखें चिकन जो है वो पानी छोड़ रहा है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखें आपको नज़र आ रहा होगा ये चिकन ने पानी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब मैं इसका फ्लेम लो कर दूँगी और लो फ्लेम पे ये पानी भी छोड़ता जाएगा और उसके बाद इसमें चिकन जो है वो गल भी जाएगा। तो इसको मैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए लो फ्लेम पे रख दूँगी ताकि अच्छी तरह से चिकन जो है वो गल जाए। और बीच में आपने एक से दो बार चम्मच भी हिला लेना है और उस वक्त तक पकाना जब तक पानी सारा ड्राई ना हो जाए। तो ये देखें जी पानी सारा ड्राई हो चुका है, फ्लेम अभी भी लो है। अब मैं इसकी यहाँ पे थोड़ी सी भुनाई कर लूँगी। अब मैं इसे मज़ीद ऑयल डाल के अलग से फ्राई नहीं करूँगी, बस दो चम्मच जो ऑयल था उसी में ही ये खुद ही फ्राई हो रहा है। और इसका कलर देखिए अभी तक ग्रीन ही है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ। लेकिन अगर मैं इसे ऑयल में डाल दूँगी तो इसका कलर जो है वो थोड़ा सा ख़राब हो जाना था, मैं इसलिए ऑयल में नहीं डाल रही, मैंने इसी तरह ही रहने दिया। एक तो इससे हेल्दी भी हो जाता है और अच्छा और खिला हुआ ग्रीन कलर भी आ जाता है। तो जब चिकन बिल्कुल रेडी हो जाए, पानी ड्राई हो जाए और दो मिनट तक भुनाई भी हो जाए, उसके बाद मैंने स्लाइस किए हुए प्याज डाल दिए हैं और साथ में हरी मिर्चें भी डाल दी हैं। तो तीन से चार हरी मिर्चें ले ली थी और उसे मैंने दरमियान में से काट के डाल दिया है। अब इसे भी थोड़ा सा मिक्स करेंगे ताकि प्याज का भी थोड़ा सा कच्चापन जो है ख़त्म हो जाए और दो मिनट के लिए मैं फिर से दम पे रख दूँगी।
ताकि प्याज जो है वो भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं और उसमें भी हल्का सा फ्लेवर भी आ जाए। तो ये देखिए दो मिनट हो गए थे। तो दो मिनट के बाद अब चेक करते हैं तो चिकन जो है वो बिल्कुल रेडी है और इसमें प्याज भी बहुत ही मज़ेदार लग रही हैं, हरी मिर्चें भी। तो अब हम इसे सर्व कर देते हैं। तो ये हमने कर लिया फ्राई, हमने और डीप फ्राई नहीं किया, बस दो चम्मच ऑयल डाल के चिकन को कुक किया है और उसी में वो फ्राई भी हो गया और मज़ेदार सा ग्रीन चिकन रेडी हो गया। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिएगा। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी अच्छी तरह से गला हुआ है, तो कितना झटपट और कितना आसानी से बन गया है ये चिकन और ये बहुत अच्छे से गल भी गया है। तो जब घर पे मेहमान आ रहे हो और दावतें हों तो आप इस तरह से ग्रीन चिकन बनाइएगा और बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो इसके साथ ही हम फिर मिलेंगे एक और नई मज़ेदार रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़।